Welcome to the channel Examproof always with you. और ये जो वीडियो बन रही है ये बन रही है cartoons political science book 2 के। So let's see it. So the first cartoon of first chapter is this. हाँ, एक चीज़ और, अगर आपको पिछली बुक का चाहिए कार्टून्स तो उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उसे भी देख सकते हैं। पहला ये देखो कार्टून, यहाँ पर ये क्या दिखा रहा है, you can read the description up. मैं आपको यहाँ पर समझाती हूँ। देखिए, सबसे पहली चीज़ ये दिखा रहा है कि जब हमारी प्रिंसली स्टेट्स थी, जब इंडिया ब्रिटिश इंडिया और प्रिंसली स्टेट्स में था, जहाँ जिस भी इंडिया के रीजन पे राजा महाराजा रूल करते थे, वहाँ की जनता कैसी थी, तुम यहाँ पर देख सकते हो कि वो जनता पिस रही है, राजा बैठा है कैसे, इस ये जनता दिखाई हुई है और इस तरह से पिस रही थी। तो ये तो हो गया कहानी का एक आस्पेक्ट। दूसरी चीज इसमें क्या दिखाई गई है, is the Patel's approach. Sardar Patel एक बहुत ही डिप्लोमेटिक व्यक्ति थे। उनको ये था एक बार किसी भी तरह से जो रीजन पूरा इंडिया जो है यूनाइटेड हो जाए, that will do. So he said कि no no don't get up your highness, just give me this, that will do. कि मतलब आप बस किसी भी तरह से इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन कर दो, किसी भी तरह से इंडिया में एंटर हो जाओ। ऑफ कोर्स मणिपुर के केस में it was first merger agreement, पहले वो साइन हुआ था, after only, uh, instrument of accession sign हुआ। मगर सरदार पटेल एक डिप्लोमेटिक व्यक्ति थे और उन्होंने कहा कि आपको, uh, प्रजा के, uh, उसके ऊपर से उठने की ज़रूरत नहीं है, कोई बात नहीं, मत उठो, आप बस इंडिया में एंटर हो जाओ किसी भी तरह। सो दिस शोज कि, uh, Sardar Patel was trying too hard to make a united India. This is the next cartoon. यहाँ पर आप देखो ये जो व्यक्ति हैं ये हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू, हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कंट्री के, और ये सारी मांगे हैं। मतलब कहने का ये है कि, अ, लैंग्वेज के बेस पे नई नई स्टेट बनाने की मांग देखो कितनी ज़्यादा है, मतलब इतनी ज़्यादा मांग है, इतनी ज़्यादा, और ये अभी भी है। काफ़ी सारे रीज़न चाहते हैं कि हम अलग हों। यहाँ पर देख रहे हो Mahagujarat, Vishal Andhra, and you can have a look over it. तो ये दिखाता है कि स्टेट की जो डिमांड है लैंग्वेज बेसिस पे वो कभी ख़त्म ही नहीं हुई। मतलब इतना ज़्यादा डिमांड अलग-अलग रीज़न की आ रही है कि हमको अलग स्टेट दे दो, हमको अलग स्टेट दे दो। और यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू जो हैं बैठे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं, समझाने की कि किसी तरह।
Well, you can see this is another cartoon coaxing the genie back. ये कार्टून भी कुछ स्टेट्स से रिलेटेड ही है। यहाँ पर ये जो जिनी है, जिनी किसका है? लिंग्विज्म का है, कि हम लोगों को लैंग्वेज के हिसाब से नई स्टेट चाहिए। और यहाँ पर तुम ये डिस्क्रिप्शन पढ़ोगे तो coaxing the genie back asked if the state reorganisation commission could contain the genie of linguism. जो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन आया था लैंग्वेज के बेसिस पर स्टेट्स बनाने का, क्या वो इतने बड़े जिनी को, यानी कि इतने सारे लोग आ रहे हैं कि हमारी लैंग्वेज अलग है, हमको अलग स्टेट दो, क्या वो इतनी ज़्यादा मांगों को पैसिफाई कर सकता है, मतलब सबको संतुष्ट कर सकता है? तो यही देखा जा रहा है कि देखो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन की क्या यहाँ पर तुम सिचुएशन देख पा रहे हो कि जो लैंग्वेज के बेस पर स्टेट्स की डिमांड है वो कितनी बड़ी है। और यहाँ पर देखो किसी तरह कोशिश की जा रही है कि इसमें <laughs> एंटर हो जाए ये जिनी। किसमें? स्टेट और रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन जो आया स्टेट्स बनाने वाला, किसी तरह सब पैसिफाई हो जाए, तो यहाँ पर यही कोशिश की जा रही है। So this is chapter number two. अब शुरू करते हैं हम, शुरू शुरू में ही कार्टून है, सो लेट्स सी इट। यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू आगे भी बढ़ रहे हैं बैटन लेकर के और अपने आप को पीछे भी खींच रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, जब इंडिया शुरू शुरू में आज़ाद हुआ था तो ओपोजिशन इतना पावरफुल नहीं था। Opposition was not at all powerful at that time. उस वक्त जो रूलिंग पार्टी थी कांग्रेस, वही डोमिनेट करती थी पूरी इंडियन पॉलिटिक्स को, और वही अपनी खुद की ओपोजिशन थी और वही एक तरह की रूलिंग पार्टी थी। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो जवाहरलाल नेहरू भाग भी रहे हैं और पीछे अपने आप को खींच भी रहे हैं। This was the situation basically. Let's see, ये एक दूसरा कार्टून है, बड़ा इंटरेस्टिंग सा। डिस्क्रिप्शन uh, पढ़ लेते हैं इसका पहले। A cartoonist impression of the election committee formed by the Congress to choose party candidate in 1952। यानी कि 1952 में एक कांग्रेस ने कमेटी बनाई, इलेक्शन कमेटी, ताकि जो लोग कांग्रेस की तरफ से चुनाव लड़ेंगे उन कैंडिडेट्स का चुनाव किया जा सके कि कौन-कौन हमारी कांग्रेस से चुनाव लड़ेगा इस इलेक्शन में। 1952 में ये सब चल रहा था। अ, तो, अ, पार्टी कैंडिडेट जो भी इलेक्शन के लिए खड़े होंगे। So on the committee you can see besides Nehru काफ़ी सारे यहाँ पर, अ, एमिनेंट पर्सनालिटीज़ है, मोरारजी देसाई, रफ़ी अहमद किडवाई, बी सी रॉय, कामराज K Rajagopalachari, Jagjivan Ram, and you can have the list goes on. So you can see here कि किस तरह से भीड़ लगी हुई है लोगों की, कि लोगों की ऊपर तो ये लोग बैठे हैं कमेटी डिस्कस करने के लिए कि अगले इलेक्शन में, जो कि 1952 में आपको ध्यान होगा ख़त्म हुए थे, ये एक पीरियड चला था। 1951 में कुछ इलेक्शंस हुए थे, कुछ 1952 में हुए थे। तो उन इलेक्शंस के लिए हमारी तरफ से कौन बंदे खड़े होंगे कांग्रेस की तरफ से, तो तुम देख सकते हो कि दूर दूर तक भीड़ लगी हुई है यहाँ पर, और ये लोग ऊपर बैठे हैं। So this is again the next cartoon. Tug of War is a cartoonist impression of the relative strength of opposition and the government. Sitting on the tree are Nehru and his cabinet colleagues. Trying to topple uh, the tree are the opposition leaders A.K. Gopalan, Acharya Kripalani, N.C. Chatterjee, and the list goes on. So you can see here ये क्या दिखा रहे हैं, ये ये दिखा रहे हैं कि एक ट्री के ऊपर यहाँ पर कौन बैठी है, गवर्नमेंट बैठी है कांग्रेस की, जो शुरू शुरू में आई थी जब कांग्रेस का पूरा डोमिनेंस था। और ये जो लीडर्स हैं जिनको, जिनके पसीने छूट गए हैं इस, इस गवर्नमेंट को मतलब ओपोज करते करते, और ये दिखा रहा है, यहाँ पर तुम देख सकते हो कि ओपोजिशन के लीडर्स कोशिश कर रहे हैं अपना इन्फ्लुएंस बनाने की, मगर कहने का ये है कि ओपोजिशन उस वक्त बहुत ज़्यादा वीक था और कांग्रेस की डोमिनेंस दिखा रहे हैं ये लोग कि ये कोशिश कर रहे हैं कि इनको अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाया जाए, इनका कम किया जाए, लेकिन ओपोजिशन की उतनी स्ट्रेंथ नहीं थी इस वक्त, ओपोजिशन कमज़ोर था और रूलिंग पार्टी ही अपना खुद का ऑपोजिशन थी। सो ये लोग आराम से बैठे हैं और इनको कोई भी इन, इनकी हज़ार कोशिशों के बावजूद ओपोजिशन की इनकी स्ट्रेंथ जो है अपोजिशन की बहुत कम है उनके मुकाबले, चाहे वो कितनी यहाँ पर कोशिश करें। Well now look at chapter number three और इसके कार्टून्स हम देखेंगे। यहाँ पर देखो, ये जो कार्टून है ये क्या दिखा रहा है, तुम्हें पता है कि फाइव ईयर प्लान शुरू हो गए थे राइट आफ्टर independence, और ये देखो यहाँ पर सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग, गवर्नमेंट सब प्लान करने लगी थी और गवर्नमेंट का काफ़ी कंट्रोल था पूरी इकोनॉमी पे एंड ऑल। लेकिन मज़े की बात ये है कि सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग के दौर के समय इन लोगों ने बहुत कोशिश की कि ये लोग सारे इश्यूज़ को एड्रेस कर सके, गरीबी को, बेरोजगारी को, भ्रष्टाचार को एंड सो ऑन, मगर विलेज की रियलिटी जो है वो इससे कहीं बहुत दूर है। कहने का मतलब कि असल में उतना इम्प्लीमेंटेशन अच्छा नहीं हो पाया विलेज की जो सच्चाई थी उस तक ये प्लानिंग नहीं पहुँच पाई। यहाँ पर देख रहे हो ना, टूट फूट करके और इतनी तंत्र लगा करके, इतनी कोशिशें करके भी ये लोग असली जो विलेज की रियलिटी है सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग करते हुए नहीं पहुँच पाए, जो गवर्नमेंट है हमारी। ये कार्टून ज़रूर करके जाना है, कई बार पूछ लेते हैं प्रीवियस ईयर पेपर्स में, दो बार I guess recently तो पूछा ही गया है ये। इसके अंदर ये प्राइम मिनिस्टर तुम देख रहे हो जवाहरलाल नेहरू, और ये क्या कर रहे हैं यहाँ पर, एक साइड में है पब्लिक सेक्टर, एक साइड में है private sector, but you can see here कि पब्लिक सेक्टर का वज़न यहाँ पे ज़्यादा है, प्राइवेट सेक्टर का कम है। और उस वक्त हम लोग जब आज़ाद हुए थे तब मेन जो है वो गवर्नमेंट ही करता धरता थी, सो प्राइवेट सेक्टर को उतना भाव नहीं दिया गया and public sector was of course more वजनी। You can see here some names you should remember, कई बार हो सकता है वो uh, उनके नेम जो है वो पूछ ले यहाँ पर इन लोगों के, ये जो पब्लिक सेक्टर में खड़े हैं। ये एक बहुत ही सरकैज्म वाला व्यंग्यात्मक टाइप का कार्टून है। यहाँ पर देखो थर्ड फाइव ईयर प्लान से ना लोगों को उम्मीदें बड़ी थी, मगर थर्ड फाइव ईयर प्लान और सेकंड फाइव ईयर प्लान में ज़्यादा फ़र्क नहीं था, और कहीं ना कहीं लोगों को लगा कि इंडस्ट्रीज़ पर ज़्यादा ध्यान दिया, दिया जा रहा है और एग्रीकल्चर को छोड़ा जा रहा है। First five year plan was of course of agriculture, और कोशिश की गई कि ज़्यादा जनता जो एग्रीकल्चर में है वो बहुत गरीब है तो उनको गरीबी से भी बाहर निकाला जाए। मगर second five year plan was of industries. Third five five year plan में भी मेन जो फोकस था वो इंडस्ट्रीज़ पर था। तो यहाँ पर ये लोग थर्ड प्लान के आ, उसके ऊपर कारपेट पे उड़ रहे हैं, और ये क्या जवाहरलाल नेहरू क्या कह रहे हैं, we are ascending, soon we will be above hunger and want, meanwhile have a little snack. Achievement. यहाँ पर जनता जो है वो भूखी बैठी है, अपने प्राइम मिनिस्टर की तरफ देख रही है और ये कह रहे हैं कि चिंता मत करो, चिंता मत करो, हम लोग गरीबी और भूख से ऊपर उठ जाएँगे, एक काम करो थोड़ा ये लो तुम्हें स्नैक दे दिया। यानी कि कहने का मतलब है थोड़ा सरकैज्म है कि इंडस्ट्रीज़ पे फोकस किया गया तो कहीं ना कहीं जो एग्रीकल्चर पे जो ज़्यादातर जनता गरीब थी वो कहीं ना कहीं पिसी, लोगों को कईयों को ऐसा फील हुआ कि या कि वो पिसे गए हैं। So you can have a look over it.
So you can look, this is now chapter number 4. You can read up the description. Border disputes with China erupted in 1960. Talks between Nehru and Mao Zedong or Zhejiang proved futile. That means कि पीस, शांति वार्ता जो है चाइना के माओ ज़ेडोंग और इंडिया के जवाहरलाल नेहरू जो उस वक्त के लीडर्स थे, उनके अंदर जो शांति की वार्ता ज़्यादा हो नहीं पाई और भारत और चीन जो था, यानी कि इंडिया और चाइना, उन, उसके उसके बॉर्डर डिस्प्यूट्स हो रहे थे कि ये एरिया चाइना क्लेम कर रहा था इंडिया का कुछ एरिया, और शांति की जो बातचीत है वो ज़्यादा वो चली नहीं, ज़्यादा क्या नहीं चल पाई, वो चली ही नहीं। सो तुम यहाँ पर देख सकते हो, जवाहरलाल नेहरू कह रहे हैं look if any untoward incident occurs now the responsibility will be entirely yours, कि कुछ होता है तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हारी होगी। और यहाँ पे माओ ज़ेडोंग जो है, इन्होंने बेसलेस चार्जेस, एक्यूजेशन, प्रोवोकेशन, कहने का मतलब है ये कार्टून ये दिखा रहा है कि दोनों लीडर्स जो शांति की बातचीत कर रहे थे, जो सीमा का मुद्दा है, भारत और चाइना का जो बॉर्डर है, उसके जो कुछ डिस्प्यूट्स हैं उसको सुलझाने के लिए, वो ज़्यादा टाइम तक चले नहीं और वो बेकार पाए गए। मतलब ये देखो, ये एक और कार्टून है, यहाँ पर तुम देख सकते हो कि चाइना का ये रोलर सा आ रहा है और ये लोग, इन्होंने लिखा है हिस्टोरिकल एविडेंस अंडर कंस्ट्रक्शन। कहने का मतलब ये है कि चाइना बेसलेस चीज़ों पे अपना, बेसलेस उनमें अपना टेरिटरी क्लेम करता है, यानी कि जो टेरिटरी इंडिया की है उसमें कुछ ना कुछ तिगड़म लगा के कहता है जी ये टेरिटरी हमारी है। और अब इनका हिस्टोरिकल एविडेंस अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है। यहाँ पे चाइना का रोलर आ जाता है और ये कहता है, अब ये कोशिश कर रहा है कोई एविडेंस की, तो इस कहने का मतलब ये है कि चाइना किसी भी तरह कोई भी तिगड़म लगा करके ये कहता है कि जी ये एरिया हमारा है। और ये सिर्फ इंडिया के साथ नहीं है, ऐसे डिस्प्यूट्स चाइना के बहुत सी बाकी कंट्रीज़ के साथ भी है। चाइना काफ़ी अग्रेसिव है और बाकी कंट्रीज़ का भी काफ़ी सारा एरिया क्लेम करता है कि ये मेरा है। So you can have a look over it. Hindi चीनी बाई बाई, यहाँ पर तुम देख सकते हो कि पहले 1962 के युद्ध से पहले एक नारा बड़ा ही फेमस था, हिंदी चीनी भाई भाई, यानी कि हिंदी इंडियन और चाइनीज़ जो लोग हैं वो एक दूसरे के ब्रदर हैं, मतलब बहुत मिलजुल के रहते हैं। अब अमूल ने कार्टून निकाला बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा कि हिंदी चीनी बाय बाय, मतलब कि अब तुम जाओ, बाय बाय कर दिया उनको। Okay, so this is chapter number 5. We'll continue this in part 2. हम लोग Part 2 में इसका CARTOON EXPLANATION बाकी के बचे हुए चैप्टर्स का करेंगे। Till then stay tuned to Examproof. Thank you.